हे गाइस, बहुत बहुत स्वागत है आपका एक और ब्रांड न्यू एपिसोड में। एंड गाइस, अगर आप भी बजट में रहते हो, एक अच्छा सा room heater ढूंढो अपने घर को गर्म रखने के लिए, तो आज हमारे room heater के सीरीज का ये थर्ड वीडियो है। इसके पहले मैंने दो बजट सेगमेंट के और रूम हीटर्स का रिव्यू ऑलरेडी डाल के रखा है। एक था बजाज का एंड सेकंड था उषा का। दोनों वीडियोस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोनों के कुछ प्रोज एंड कॉन्स है जो कि मैंने वीडियोस में एक्सप्लेन किए हुए हैं, तो इस वीडियो को देखने के बाद आप वो वाले वीडियोस भी देख लेना एंड आपके बजट के हिसाब से एंड जो आपके ज़रूरत है उसके हिसाब से जो आपका सूट करे आप जाके उसको बाय कर सकते हो। आज हम लोग स्पेशली क्रॉम्पटन के इस बजट वाले room heater का रिव्यू देखने वाले हैं। इसका जो एमआरपी है वो अड़तालीस सौ रुपये, फोर्टी एट हंड्रेड रुपीज़ इसका एमआरपी है। बट आप अमेजॉन फ्लिपकार्ट पे दोनों जगह पे आपको दो से ढाई हज़ार रुपये के बीच में आराम से मिल जाएगा। मैंने पर्सनली इसको अमेजॉन से बाई किया है because जो फ्लिपकार्ट का आफ्टर सेल सर्विस है, रिप्लेसमेंट पॉलिसीज अभी काफ़ी ज़्यादा खराब हो चुकी है, तो मैं कोई भी हेडेक नहीं पालना चाहता था एंड मुझे ये वीडियोस जल्दी से जल्दी आप लोगों तक डिलीवर करने थे, इसलिए मैंने अमेजॉन से बाई किया। तो दो दिन से मैं इसको लगातार टेस्ट कर रहा हूँ, रोज़ पंद्रह से सोलह घंटे मेरे घर में ये जलता रहता है। आज मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूँगा, बिल्ड क्वालिटी कैसा है एंड लास्ट वाला जो उषा वाला जो room heater था उससे भी थोड़ा बहुत कंपैरिजन में डिफरेंस बताऊंगा कि इसमें एंड उसमें क्या क्या डिफरेंस है। जो भी आपके ज़रूरत के हिसाब से सूट करे आप जाके उस वाले room heater को बाई कर सकते हो। दोनों का ही लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। फटाफट से वीडियो को शुरू कर लेते हैं, let's get started. So guys, जैसे ही आप डब्बे को अनबॉक्स करोगे आपको मिल जाएगा ये क्रॉम्पटन का room heater एंड बॉक्स के पैकेजिंग के अंदर में ही आपको मिल जाएगा एक यूजर मैनुअल गाइड जिसके अंदर में इसके सारे फीचर्स के बारे में बताया गया है एंड किस मोड में ये कितना बिजली कंज्यूम करता है उसके बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल में बताया गया है। साथ में वारंटी कार्ड भी उसी यूजर मैनुअल के अंदर में इंक्लूडेड है, तो गलती से भी उसको फेंक मत देना। इनकेस अगर आपका वारंटी पीरियड के अंदर में कुछ खराब भी होता है तो आप आराम से वारंटी क्लेम कर सकते हो। एक साल के वारंटी के साथ आता है। बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करें तो आपको डेढ़ मीटर लंबा इसके अंदर में तार मिल जाता है। केबल की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, जैसा मैंने उषा वाला room heater का रिव्यू किया था एकदम सेम आपको इसमें थ्री पिन टॉप मिल जाएगा। केबल की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, आईएसआई मार्क के साथ आता है एंड सोलह एम्पियर के पावर रेटिंग इसमें यूज़ किया गया है। ध्यान ये रखना आपको कि अगर आप कोई एक्सटेंशन बोर्ड यूज़ करते हो तो आप एक कस्टम मेड एक्सटेंशन बोर्ड बनवा लेना एंड उनको बता देना कि आप 2000 वाट का जो बिजली का कंजम्पशन होने वाला है तो उसके हिसाब से वो पावर रेटिंग के हिसाब से आपको बना के दे देंगे। इसके अलावा अगर आपके घर में पावर प्लग हो तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा, उसमें आप यूज़ करोगे तो शॉर्ट सर्किट होने के या फिर ओवर हीट होकर आग लगने के चांसेस कम रहेंगे। ये चीज़ जो है एक सेफ्टी मेजर है जो कि मैं पिछले वाले दो वीडियोस में बता चुका हूँ। स्टिल मेरा बताने का फर्ज है इसलिए मैं इस वाले वीडियो में बता रहा हूँ। अगर आप फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो डेफिनेटली पहली बार आए हो सब्सक्राइब जरूर कर लेना इस तरीके के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। एंड इसके अलावा बात करें ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी के बारे में तो टॉप से लेके नीचे तक में आपको पूरा मेटल का कंस्ट्रक्शन मिल जाता है एंड जो क्वालिटी इसमें यूज किया गया तो क्रॉम्पटन ने यहाँ पे हल्का सा पॉलिश भी करके दिया गया जो कि उषा वाले room heater के अंदर मिसिंग था। जब आप इसको टच करोगे तो आपको काफी स्लिपरी सा फील होगा एंड इस पर पॉलिश किया गया जस्ट because इसकी जो क्वालिटी है, जो आपको स्क्रैचेस वगैरह थोड़े से कम लगेंगे। साइड में जो कंस्ट्रक्शन आप देख रहे हो यहाँ पे एयर वेंट्स दिया गया जिसके मदद से ये हवाओं को अंदर की तरफ खींचता है। यहाँ पे आपको हीटिंग कॉइल लगा हुआ है, तो ये जो पंखा जब चलता है तो अंदर ये इस तरीके से डिजाइन किया गया कि यहाँ से हवा खींचता है एंड आगे की तरफ फेंकता है। जब हीटिंग कॉइल के ऊपर में टकराता है तो हवाओं को ये गर्म कर देता है हीटिंग कॉइल एंड उसके बाद आपको गर्म हवा मिलता है। एंड इसके अलावा यहाँ पे आपको मिल जाएगा एक इंडिकेटर जिससे आपको पता चलता है कि अभी आपके room heater के अंदर में करंट आ रहा है कि नहीं। यहाँ पे आपको स्विच मिल जाता है जिसकी मदद से आप इसके टेम्परेचर को कंट्रोल कर सकते हो। यहाँ पे जो आपको डॉट दिखाई दे रहा है इस ये जब इसके सामने मिलेगा अभी मतलब ठंडी हवाएं फेंकेगा। जब आप इसको रोटेट करोगे अभी एक हज़ार वाट बिजली कंज्यूम करेगा।
एंड सेकंड मोड में ये आपको 2000 वाट बिजली कंज्यूम करेगा एंड थर्ड मोड में फिर वापस से ये स्विच ऑफ हो जाएगा। तो टोटल आपको चार मोड इसके अंदर में देखने को मिल जाता है। डिफॉल्ट ये ऑफ मोड में रहता है। इसके अलावा यहाँ पे आपको थर्मोस्टेट मिल जाता है। जो उषा वाला room heater था उसके अंदर में आपको ये एलईडी इंडिकेटर यहाँ पे मिलता था एंड यहाँ पे आपको फैन कंट्रोल करने के लिए ऑप्शन मिल जाता था, बट उसमें आपको थर्मोस्टेट नहीं मिलता था। इसके अंदर में आपको थर्मोस्टेट मिलता है, यहाँ पे आपको कोई फैन कंट्रोल नहीं मिलेगा। दोनों के कुछ अपने फायदे नुकसान है। फायदा ये रहेगा कि जब आप पंखा तेज चलाओगे तो हीटिंग कॉइल कम डैमेज होगा एंड आपको लॉन्ग रन में हीटिंग कॉइल आपका लंबे टाइम तक सर्व करेगा। अब इसका थर्मोस्टेट कैसे यूज होगा मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो यहाँ पे जो आपको ये लाइन दिखाई दे रहा है रेड कलर का, तो यहाँ पे सबसे नीचे में सबसे पतला लाइन है रेड कलर का। जैसे जैसे आप इधर इसको रोटेट करोगे क्लॉकवाइज तो यहाँ पे आपको एकदम मोटा लाइन मिल जाएगा। यहाँ पे एक एरो साइन बना हुआ है, तो इसके एकदम सामने में आपको इसको कर देना है। एंड जो यहाँ पे पावर रेटिंग है इसको आपको 2000 वाट पे सेट करके इसको आपको ऑन कर देना है। कुछ देर के बाद आपका जो कमरा है वो एक सर्टेन टेम्परेचर पे गर्म हो जाएगा। जब आपको लगे कि अब आपका रूम का जो टेम्परेचर है वो इनफ गर्म हो चुका है, तो आपको क्या करना है, इसको हल्का सा धीरे धीरे इस तरीके से रोटेट करना है नीचे की तरफ एंटी क्लॉकवाइज। एक सर्टेन टेम्परेचर आने के बाद ये कट से आवाज़ करेगा, वहां पे जाके इसको छोड़ देना आपको। उसके बाद आपका जो ऑटो कट का फीचर है वो इनेबल हो जाएगा। अब जैसे आपके room heater का ऑटो कट फीचर इनेबल हो जाता है तो ये जब आप ऑन करोगे तो ये कंटिन्यूसली चलता रहेगा। जब एक सर्टेन टेम्परेचर पहुंचने के बाद जब रूम आपका गर्म हो जाएगा तो ये हीटिंग कॉइल को सिर्फ ऑफ कर देता है एंड जैसे ही वापस से टेम्परेचर गिरेगा तो हीटिंग कॉइल ऑन हो जाएगा। फैन जो है वो कंटिन्यूअसली आपका जो है वो ऑपरेट होता रहेगा, चलता रहेगा। इसका जो हैंडल है उषा वाले से थोड़ा सा ज़्यादा बेहतर है। उषा वाले में जो हैंडल था वो थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा था, बट उसका जो क्लियरेंस था यहाँ से सरफेस से वो काफ़ी कम था। इसका जो हैंडल है थोड़ा सा छोटा है, बट इसका जो हाइट है ज़्यादा बेहतर रखा गया, जो कि आपको हाथ रखने में आराम से ईजिली आप इसको कैरी ऑन कर सकते हो। आपका जो उंगली है इसके अंदर में टच नहीं होगा। अगर आप बहुत देर से इसको यूज़ करो तो ये जो सरफेस है काफ़ी ज़्यादा गर्म हो जाता है, तो इनकेस अगर आप इसको टच भी करते हो तो उंगलियां जलने के चांसेस काफ़ी कम रहेंगे। तो फिर भी आप थोड़ा सा ख्याल रखना कि आप पीछे की तरफ से उठाना, ना कि आगे की तरफ से, नहीं तो यहाँ पे टच होगा तो ये व्हाइट वाला सेक्शन बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, बिकॉज ये हीटिंग कॉइल यहीं पे लगा हुआ है। तो आपको पीछे की तरफ से उठाना है, गैप एनफ है तो आपकी उंगलियां कम चांसेस है कि टच होंगी। अगर आपके बहुत मोटे हाथ है तो वैसे केस में आपको टच हो सकता है। बाकी ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी जो है आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है। यहाँ पे आपको एक स्टैंड मिल जाता है जिसकी मदद से आप इसको एक सर्टेन हाइट पे भी अगर आप चाहते हो कि आपको हवा का फ्लो चाहिए तो आप आराम से इसको कंट्रोल भी कर सकते हो। कुछ एडिशनल फीचर्स के बारे में बात करें जो कि उषा वाले मिसिंग था, तो यहाँ पे आपको केबल मैनेजमेंट के लिए थ्री पिन मिल जाता है जिसकी मदद से आप इसको इसके अंदर में इंसर्ट कर सकते हो। एंड आपका ये जो थ्री पिन टॉप है ये काफ़ी हद तक सेफ रहेगा। कहीं पे ऐसा खुला वाला रखते हो तो कहीं पे कोई कुछ गिर वगैरह जाता है तो ये पिन जो है ईजिली टूट सकता है, तो ये काफ़ी अच्छे तरीके से इसके अंदर में सेफ रहेगा। बस यहाँ पे थोड़ा सा कंपनी को और ध्यान देना पड़ेगा। यहाँ पे जो ये प्लेट लगाया गया है तो यहाँ पे सिर्फ स्क्रू दिया, यहाँ पे दिया हुआ है। जब आप इसको निकालने की कोशिश करते हो तो ये जो प्लेट है थोड़ा सा बाहर की तरफ आता है, तो एक स्क्रू अगर यहाँ पे दिया गया रहता है एक यहाँ पे, तो ये और ज़्यादा अच्छे तरीके से सेफ हो जाता। तो अभी मैंने इसको पावर कॉर्ड से कनेक्ट कर दिया है एंड मैं आपको इसको ऑन करके दिखा देता हूँ कि ये कितना ज़्यादा नॉइज़ करता है। अभी फिलहाल ये ऑफ मोड में है एंड एलईडी इंडिकेटर देख सकते हो अभी फिलहाल ऑफ है। जैसे आप इसको फर्स्ट मोड में करते हो करंट आ जाएगा, बट ये ब्लू वाला पंखा इसके सामने, मतलब अभी सिर्फ ठंडी हवाओं के ये बाहर में फेंकेगा। इसके बाद आप सेकंड मोड में जब आप स्विच करते हो 1000 वाट फिर अभी बिजली ये कंज्यूम करेगा जब रेड वाला इसके सामने में रहेगा। एंड सेकंड मोड में आप जैसे ही जाते हो तब ये 2000 वाट बिजली कंज्यूम करेगा। फ़ैन का जो स्पीड है वो पहले भी जितना था उतना ही मैक्सिमम लोड पे चल रहा है। आप फ़ैन के स्पीड को आप कंट्रोल नहीं कर सकते हो। एंड यहाँ पे आप टेम्परेचर देख सकते हो। अगर मैं इसको थोड़ी देर के लिए सामने रखता हूँ तो आपको टेम्परेचर में डिफरेंस समझ में आएगा। ये तुरंत ही जो टेम्परेचर है वो इसका राइज आपको दिखाई देगा इसके अंदर में। तब तक आप थोड़ा सा नॉइज़ भी नोटिस कर लो कि नॉइज़ जो है वो कितना आता है इसके अंदर में। तो अभी देख सकते हो जो टेम्परेचर है वो अच्छा खासा जंप कर गया तुरंत। थोड़ा टाइम लेता है, एक मिनट डेढ़ मिनट ये टाइम लेता है, डिपेंडिंग अपॉन कितना ज़्यादा अभी हवाओं में जो ये चेंजेस हो रहा है, टेम्परेचर कितना तेज़ी से ये चेंज हो रहा है। अभी 24.6 डिग्री आप देख सकते हो टेम्परेचर जो है वो राइज कर गया। इसको साइड में ही रखते हैं, नहीं तो फिर रीडिंग जो है थोड़ा गलत आ जाएगा। 25 डिग्री मैक्सिमम अभी देखो चला गया, 24 डिग्री गया था, अभी 25 डिग्री तक पहुंच गया, 24.8 डिग्री सेल्सियस पहुंच गया। कुछ कॉन्स के बारे में बात करें तो इसका जो फिट एंड फिनिश है थोड़ा सा मुझे लूज लगा। यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो एलईडी इंडिकेटर है ये आवाज़ करता है। उषा वाले में काफ़ी अच्छे तरीके से इसका फिट एंड फिनिश दिया गया है। एंड ये जो बटन्स आप देख रहे हो ये बहुत ज़्यादा हार्ड है कंपेयर टू उषा वाले के। तो इसका आपको एक फ़ायदा भी मिलेगा, एक नुकसान भी मिलेगा। फ़ायदा ये मिलेगा कि कोई भी घर में छोटा बच्चा है तो वो मस्ती मजाक के चक्कर में इसको ऑन ऑफ ऑन ऑफ नहीं करेंगे तो ये ख़राब होने के चांसेस कम रहेंगे। लेकिन आपको दम लगाना पड़ेगा ज़्यादा, ये चीज़ ध्यान रखना। ये थोड़ा सा हार्ड है बटन, तो अगर आप थोड़े दमदार हो तो वैसे केस में आप लोग डेफिनेटली इसके साथ जा सकते हो। बाकी थर्मोस्टेट कर, यूज़ करना बहुत ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं है, आप एक दो बार ट्राई करोगे आप आराम से इसको सीख सकते हो। तो आप मुझे कमेंट करके बताओ कि अगर आपको क्रॉम्पटन वाले या फिर उषा वाले room heater में से किसी एक को पिक करना रहे तो आप किसके साथ जाओगे। बाकी चैनल पे नहीं आए हो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लेना। देखो इस तरीके के वीडियोस को बनाने में बैकग्राउंड में बहुत ज़्यादा मेहनत होती है। ये सारे जो प्रोडक्ट्स आप देखते हो वीडियोस में ये मुझे पर्सनली खुद से बाय करना पड़ता है ताकि मैं आप लोगों के साथ रिव्यू शेयर कर पाऊँ। तो मेक श्योर कि चैनल पहली बार आओ सब्सक्राइब करके अपना सपोर्ट जरूर दिखाएं। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, bye bye and peace out.